Hey guys, welcome back to the video. दोस्तों देखा जाए तो 15 से 20 हज़ार के सेगमेंट में ऑलरेडी वही पुराने या बोरिंग स्मार्टफोन्स आपको मिलते हैं, बट रिसेंटली कुछ न्यू स्मार्टफोन्स लॉन्च किए गए हैं और उनमें से टॉप स्मार्टफोन को इस वीडियो के अंदर भी इंक्लूड किया गया है, जहां पर आपको पावरफुल गेमिंग प्रोसेसर मिल जाता है, 108 मेगापिक्सल कैमरा दिया गया है, OIS, 4K और सुपर AMOLED पैनल भी मिल जाएगा। एनीवे इस वीडियो के अंदर आपको मैं टॉप और बेस्ट पावरफुल 5G smartphones बताऊंगा अंडर रुपीस 18000। तो ये वीडियो काफ़ी हेल्पफुल होगी, वीडियो के साथ एंड तक बने रहिए। बट गाइस यार आप एक छोटा सा काम कर सकते हो, इस चैनल को सब्सक्राइब करके, क्योंकि ये एकदम फ्री है, सो प्लीज़ कर लीजिएगा। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों बात करते हैं पहले स्मार्टफोन की जो मेरी लिस्ट में आता है Redmi की तरफ से, Redmi Note 12 5G। अगर आपको परफॉर्मेंस के साथ साथ मल्टीमीडिया एक्सपीरियंस भी जबरदस्त चाहिए, आप डिस्प्ले पर ज़्यादा कंटेंट कंज्यूम करते हो लाइक मूवीज या फिर वीडियोज वॉच करते हो, तो इस फोन को चेकआउट कर सकते हो। Four G B plus one twenty eight G B base variant से आता है। इस फोन के अंदर Qualcomm Snapdragon four gen one five G chipset offer किया गया है, जो कि सिक्स एन एम फैब्रिकेशन पर आता है, काफ़ी पावर एफिशिएंट है। अगर परफॉर्मेंस की बात करूं तो ये स्नैपड्रैगन 695 के लगभग बराबर है, तीन लाख सत्तर हज़ार के करीबन स्कोर निकालता है। प्राइस पॉइंट के अकॉर्डिंग गेमिंग आप यहां से तगड़ी कर सकते हो। इसमें सेवन फाइव जी बैंड्स का सपोर्ट भी मिलता है। यहाँ पर Android twelve out of the box मिलेगा, जो कि MIUI 13 पर बेस्ड है। बाकी L P D D R four X RAM और U F S two point two storage type भी मिलेगा। दोस्तों अगर बाकी फीचर्स की बात करूं तो इसमें 6.67 इंच का full H D plus super AMOLED display मिलेगा with centre punch hole, one twenty hertz fast refresh rate support करता है। डिस्प्ले पर गोरिल्ला ग्लास 3 प्रोटेक्शन और साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट स्कैनर भी मिल जाता है। डिस्प्ले क्वालिटी जबरदस्त मिलेगी। रियर साइड में पॉलीकार्बोनेट डिजाइन दिया गया है विद ग्लॉसी फिनिश। इसके अलावा ट्रिपल कैमरास मिल जाते हैं। प्राइमरी लेंस 48 मेगापिक्सल का मिलेगा, साथ में 8 का अल्ट्रा वाइड और 2 का माइक्रो लेंस दिया गया है। फ्रंट साइड में 13 मेगापिक्सल की फ्रंट फेसिंग सेल्फी दी गई है। इसके रियर और फ्रंट दोनों ही कैमरे से फुल एच डी यानी कि thousand eighty P thirty F P S पर वीडियो रिकॉर्ड कर पाओगे। कैमरा क्वालिटी आपको ठीक ठाक मिल जाती है। इस फोन में फाइव थाउजेंड एम एच की बैटरी दी गई है, जो कि 33 वॉट की फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करेगा। बाकी यहाँ पर three point five M M jack, single speaker, I R blaster और I P fifty three की रेटिंग भी दी गई है। तो, तो ये four G B RAM plus one twenty eight G B storage के साथ आता है, जिसकी प्राइस है सेवनटीन ट्रिपल नाइन, अठारह हज़ार रुपये में डेफिनेटली चेकआउट कर सकते हो। दोस्तों नेक्स्ट स्मार्टफोन आता है Realme की तरफ से, Realme Narzo 50 Pro 5G, अठारह हज़ार के नीचे। इससे आप दी बेस्ट गेमिंग एक्सपीरियंस कर सकते हो, एकदम तगड़ी गेमिंग आपको ये कराता है। सेम परफॉर्मेंस के साथ 9 प्रो प्लस अभी भी 25,000 में मिलता है। उसका भी सक्सेसर 10 प्रो प्लस जिसमें डायमेंसिटी 1080 है, जो कि 920 के लगभग बराबर है, वो भी आपको पच्चीस हज़ार में मिलता है। तो ये अठारह हज़ार के नीचे best value for money phone है, चेकआउट कर सकते हो। Six G B plus one twenty eight G B base variant से आता है। इसके अंदर MediaTek Dimensity 920 dual five G chipset मिलता है, जो कि अगेन सिक्स एन एम पर बना हुआ है। और ये दोस्तों साढ़े चार लाख के करीबन स्कोर निकालता है। जबरदस्त गेमिंग आप यहाँ से कर सकते हो, नो डाउट। इसमें Android 12 out of the box मिलता है जो कि Realme UI 3.0 पर बेस्ड है और L P D D R four X RAM, U F S two point two storage type भी मिल जाता है। यहाँ पर आप फाइव जी बी तक वर्चुअली रैम को एक्सपेंड भी कर पाओगे। दोस्तों अगर बाकी फीचर्स की बात करूं तो यहाँ पर 6.4 इंच का full H D plus super AMOLED display दिया गया है विद इनसाइड पंचोल, 90 हर्ट्ज के फास्ट रिफ्रेश रेट को सपोर्ट करेगा। डिस्प्ले पर अगेन गोरिल्ला ग्लास 3 की प्रोटेक्शन, HDR10+ का सपोर्ट और अंडर डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर मिल जाएगा। यहाँ पर भी डिस्प्ले क्वालिटी टॉप नॉच मिलेगी। रियर साइड में पॉलीकार्बोनेट डिजाइन दिया गया है विद लाइनिंग टेक्सचर फिनिश और यहाँ पर भी ट्रिपल कैमरास मिल जाते हैं। प्राइमरी लेंस 48 मेगापिक्सल का दिया गया है, साथ में 8 का अल्ट्रा वाइड और 2 का माइक्रो लेंस मिलेगा। फ्रंट साइड में 16 मेगापिक्सल की फ्रंट फेसिंग सेल्फी दी गई है। इसके रियर कैमरे से 4K 30 FPS पर वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हो। कैमरा क्वालिटी बेस्ट मिल जाएगी। इस फोन में 5000 mAh की बैटरी दी गई है जो कि 33 वॉट की फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करता है। बाकी यहाँ पर 3.5 mm जैक, लिक्विड कूलिंग और डुअल स्टीरियो स्पीकर्स मिल जाते हैं। दोस्तों ये six G B RAM plus one twenty eight G B storage के साथ आता है जिसकी प्राइस है सेवनटीन फोर डबल नाइन, साढ़े सत्रह हज़ार रुपये में डेफिनेटली ग्रैब कर सकते हो। दोस्तों नेक्स्ट स्मार्टफोन आता है वन प्लस की तरफ से OnePlus Nord CE three Lite five G, जो कि CE two Lite five G का सक्सेसर है और ये अभी रिसेंटली लॉन्च किया गया है। इसकी जगह Realme का 10 Pro 5G भी आता है। दोनों स्मार्टफोन में आपको ज़्यादा कुछ खास डिफरेंस नहीं मिलता है, बट जो मेजर डिफरेंस मिलता है वो है यूआई। ऑफिशियली आपको वन प्लस के साथ बेटर यूआई मिलती है। बाकी डिस्प्ले, कैमरा, प्रोसेसर, बैटरी ये आपको लगभग सेम ही मिलते हैं। देखो दोनों स्मार्टफोन्स गुड लुकिंग है, बट जो Realme का 10 Pro है ये आपको सामने से प्रीमियम फील कराता है। इन एंड फील आपको टॉप नॉच मिलती है क्योंकि यहाँ पर जो बेजल्स हैं ये आपको ना के बराबर मिलते हैं, जबकि वन प्लस के इस फोन में आपको काफी मोटी चिन्ह और बेजल्स मिलते हैं, बट रियर से ये आपको प्रीमियम फील कराएगा। तो आप अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग दोनों में से कोई भी स्मार्टफोन डिसाइड कर सकते हो। Eight G B plus one twenty eight G B base variant से आता है। इसके अंदर Qualcomm Snapdragon six ninety five five G chipset offer किया गया है जो कि अगेन सिक्स एन एम पर आता है। ये दोस्तों चार लाख बीस हजार के करीबन स्कोर निकालता है। मोस्ट ऑफ द केसेस में 695 का स्कोर पौने चार लाख रहता है, बट जैसा कि ऑलरेडी आपको मैं बता चुका हूं अंततः स्कोर डिपेंड करता है ऑप्टिमाइजेशन पर। सेम परफॉर्मेंस के साथ अलग अलग स्मार्टफोन के अंदर अलग अलग स्कोर निकलता है। वन प्लस ने इसको अच्छे से ऑप्टिमाइज किया है जिससे आपको चार लाख बीस हजार अंततः स्कोर मिलता है। तो जबरदस्त गेमिंग आप यहाँ से कर सकते हो, नो डाउट। इसमें Android 13 out of the box दिया गया है जो कि ऑक्सीजन OS 13.1 पर बेस्ड है। यहाँ पर L P D D R four X RAM और U F S two point two storage type भी दिया गया है। दोस्तों अगर बाकी फीचर्स की बात करूं तो इसमें 6.72 इंच का full H D plus I P S display दिया गया है with centre punch hole, 120 hertz fast refresh rate support करता है और यहाँ पर साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट स्कैनर मिल जाएगा। डिस्प्ले क्वालिटी आपको ठीक ठाक मिल जाती है।
रियर साइड में पॉलीकार्बोनेट डिजाइन दिया गया है विद ग्लॉसी फिनिश, बट ये आपको ग्लास फील कराएगा। इसके अलावा ट्रिपल कैमरास दिए गए हैं। प्राइमरी लेंस 108 मेगापिक्सल मिलेगा सैमसंग के एच एम सिक्स सेंसर के साथ, साथ में टू टू मेगापिक्सल के डेप्थ और माइक्रो लेंस मिल जाते हैं। इसमें अल्ट्रा वाइड नहीं मिलेगा। फ्रंट साइड में 16 मेगापिक्सल की फ्रंट फेसिंग सेल्फी दी गई है। इसके रियर और फ्रंट दोनों ही कैमरे से thousand eighty P thirty F P S पर वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हो। कैमरा क्वालिटी बेस्ट मिल जाती है। इस फोन में फाइव थाउजेंड एम एच की बैटरी दी गई है जो कि 67 वॉट की फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करेगा, बट इन द बॉक्स आपको 80 वॉट का चार्जर दिया गया है। इसमें three point five M M jack, eight G B तक वर्चुअली रैम बढ़ा सकते हो और डुअल स्टीरियो स्पीकर्स भी मिल जाएंगे। दोस्तों ये eight G B RAM plus one twenty eight G B storage के साथ आता है। फिलहाल इसकी प्राइस है नाइनटीन ट्रिपल नाइन, बट अगर आप कार्ड अप्लाई करते हो तो इस फोन को अठारह से उन्नीस हज़ार रुपये में ईजिली बाय कर पाओगे। दोस्तों फाइनली नेक्स्ट और लास्ट स्मार्टफोन आता है आईकू की तरफ से, iQOO Z seven five G, और ये भी न्यू लेटेस्ट है और ये दी बेस्ट ऑलराउंडर स्मार्टफोन है। Six G B plus one twenty eight G B base variant से आता है। इसके अंदर MediaTek Dimensity nine twenty dual five G chipset offer किया गया है जो कि अगेन सिक्स एन एम पर आता है और ये चार लाख अस्सी हज़ार के करीबन अंततः उसको निकालता है। बट इंटरेस्टिंग बात तो यह है कि यहाँ से आप नाइन्टी एफ पी एस पर पबजी न्यू स्टेट को खेल सकते हो। इसमें Android thirteen out of the box दिया गया है जो कि फनटच ओ एस थर्टीन पर बेस्ड है और L P D R four X RAM, U F S two point two storage type भी मिल जाएगा। दोस्तों अगर बाकी फीचर्स की बात करूं तो इसमें 6.38 इंच का full H D plus AMOLED display दिया गया है विद ड्रॉप नॉच, 90 हर्ट्ज के फास्ट रिफ्रेश रेट को सपोर्ट करेगा, H D R ten plus का सपोर्ट और अंडर डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर दिया गया है। डिस्प्ले क्वालिटी टॉप क्लास मिलती है। रियर साइड में पॉलीकार्बोनेट डिजाइन मिलेगा विद ग्लॉसी फिनिश। इसके अलावा डुअल कैमरास दिए गए हैं। प्राइमरी लेंस 64 मेगापिक्सल मिलेगा विद ओ I S, साथ में 2 का डेप्थ लेंस दिया गया है। फ्रंट साइड में 16 मेगापिक्सल की फ्रंट फेसिंग सेल्फी मिल जाएगी। इसके रियर कैमरे से 4K 30 F P S पर वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हो। कैमरा क्वालिटी टॉप नॉच मिलती है। यहाँ पर 4500 एम एच की बैटरी दी गई है जो कि 44 वॉट की फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करता है। बाकी इसमें आई पी फिफ्टी फोर की rating, three point five M M jack, single speaker और एट जी बी तक वर्चुअली रैम बढ़ा सकते हो। ये six G B plus one twenty eight G B base variant से आता है। दोस्तों ये six G B RAM plus one twenty eight G B storage के साथ आता है और इसकी प्राइस है एटीन ट्रिपल नाइन, उन्नीस हज़ार रुपये में डेफिनेटली ग्रैब कर सकते हो। तो कैसे थे powerful smartphones under eighteen thousand. Hope करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।